नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि SBI green rupees term deposit scheme, यह है sbi की सबसे धांसू स्कीम। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। sbi ने अपने ग्राहकों के लिए SBI green rupee term deposit scheme नामक एक नई जमा योजना की पेशकश की है। इस योजना में भारतीय नागरिकों के साथ साथ एनआरआई और कंपनियां भी निवेश कर सकती हैं। न्यूनतम निवेश राशि एक हजार रुपये है, जबकि अधिकतम निवेश सीमा कोई नहीं है, यानी आप जितनी चाहें उतनी राशि निवेश कर सकते हैं। यह योजना तीन अलग अलग अवधियों के लिए उपलब्ध है, एक हजार एक सौ ग्यारह दिन, एक हजार सात सौ सतहत्तर दिन और दो हजार दो सौ बाईस दिन। निवेश पर आकर्षक ब्याज दरें आपको संतोषजनक रिटर्न प्रदान करेंगी। यदि आप इस योजना में निवेश करने के इच्छुक हैं, तो आपको इसके लिए एक अलग खाता खोलने की आवश्यकता होगी। मिलेगा इतना जबरदस्त ब्याज। SBI green rupee term deposit scheme में आप तीन विभिन्न अवधियों के लिए धन निवेश कर सकते हैं और प्रत्येक अवधि के लिए विभिन्न ब्याज दरें प्राप्त होती हैं। यदि आप एक हजार एक सौ ग्यारह दिन या एक हजार सात सौ सतहत्तर दिन के लिए निवेश करते हैं तो सामान्य निवेशकों को छह दशमलव छह पाँच प्रतिशत की ब्याज दर प्रदान की जाती है। वहीं दो हज़ार दो सौ बाईस दिनों के लिए निवेश पर छह दशमलव चार शून्य प्रतिशत की सालाना ब्याज दर मिलती है। अगर इस स्कीम में वरिष्ठ नागरिक निवेश करते हैं तो उन्हें अतिरिक्त ब्याज का लाभ मिलता है। वरिष्ठ नागरिकों को एक हजार एक सौ ग्यारह दिन और एक हजार सात सौ सतहत्तर दिनों के निवेश पर छह दशमलव एक पाँच प्रतिशत और दो हज़ार दो सौ बाईस दिनों के निवेश पर पाँच दशमलव नौ शून्य प्रतिशत सालाना ब्याज दिया जाता है। SBI fixed deposit की नवीनतम ब्याज दरें। यदि आप sbi की किसी भी योजना में fixed deposit करते हैं तो आपको निवेश की अवधि के अनुसार ब्याज मिलता है। उदाहरण के तौर पर, अगर आप सात दिन से 45 दिनों के बीच पैसे जमा करते हैं तो आपको तीन दशमलव पाँच प्रतिशत की ब्याज दर मिलेगी। इसी प्रकार छियालीस दिन से एक सौ उनासी दिनों तक के निवेश पर आपको चार दशमलव सात पाँच प्रतिशत तक का ब्याज प्राप्त होता है। यदि आप 180 दिन से 210 दिनों तक निवेश करते हैं तो आपको पाँच दशमलव सात पाँच प्रतिशत ब्याज मिलता है और 211 दिन से एक साल से कम के निवेश पर 6 प्रतिशत ब्याज मिलेगा।
एक साल से तीन साल तक के निवेश पर छह दशमलव आठ प्रतिशत तक का ब्याज मिलता है, जबकि दो साल से तीन साल के निवेश पर ब्याज दर सात प्रतिशत तक होती है। तीन साल से पाँच साल तक के निवेश पर आपको छह दशमलव सात पाँच प्रतिशत ब्याज मिलता है और पाँच साल से दस साल तक के निवेश पर छह दशमलव पाँच प्रतिशत तक का ब्याज प्रदान किया जाता है। मिलेगी प्री मैच्योर विड्रॉल की सुविधा। SBI green FD scheme में निवेश करने पर आपको प्री मैच्योर निकासी की सुविधा मिलेगी। यदि आपने धनराशि निवेश की है और अचानक आपको धन की आवश्यकता पड़ती है तो आप निवेशित राशि को समय से पहले निकाल सकते हैं। इसके अलावा इस योजना में आपको एफडी पर लोन और ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी प्रदान की जाती है। निवेश करते समय इनकम टैक्स नियमों के अनुसार टीडीएस भी लागू होता है। कहाँ करें SBI green FD scheme में निवेश? इस योजना में धनराशि निवेश करने के लिए आपको सबसे पहले statebankofindia की कोई भी नज़दीकी शाखा में जाना होगा, जहां आपको एक नया खाता खोलना पड़ सकता है यदि आपका पहले से bank में खाता नहीं है। bank अधिकारी आपको विभिन्न निवेश विकल्पों और योजनाओं की जानकारी देंगे, साथ ही उनकी ब्याज दरें और अन्य शर्तें भी समझाएंगे। bank शाखा में आपको आवश्यक दस्तावेज जमा कराने होंगे, जैसे कि ID proof, address proof, PAN card और अन्य कागजात। इसके बाद आपका खाता खोल दिया जाएगा और आप निवेश की प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं। जल्द ही sbi ऑनलाइन मोड के जरिए भी निवेश की सुविधा प्रदान करेगा। यह सुविधा खासकर उन ग्राहकों के लिए लाभदायक होगी जो घर बैठे बैंकिंग कार्य करना पसंद करते हैं। इसके लिए आपको bank की वेबसाइट पर जाकर या योनो ऐप का उपयोग करके ऑनलाइन खाता खोलना होगा, जिससे आपको निवेश से संबंधित सभी जानकारी और सुविधाएं आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी। इन विकल्पों के माध्यम से sbi अपने ग्राहकों को विविधता और सुविधा प्रदान करने की कोशिश करता है, जिससे कि वे अपनी वित्तीय जरूरतों को बेहतर तरीके से पूरा कर सकें। यह थी आज की कंप्लीट वीडियो। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक शेयर जरूर करें और SK Education चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ताकि जब भी कोई इस तरह का नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत सूचना प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।